अस्सलाम ओलेकुम प्यारे बच्चो गुड मौर्निंग खेरियत से हो चलो आज हम कक्षा तीन अभीनव हिंदी प्रवेशिका में क्या शीखेंगे तो आज हम अभीनव हिंदी प्रवेशिका में पुन्रावर्तन शीखेंगे क्या शीखेंगे पुन्रावर्तन शीखेंगे देखो यहाँ पर लिखा है पुन्रावर्तन एक क्या लिखा है पुन्रावर्तन एक चित्र को उसके नाम के पहले अक्षर से जोड़ो चित्र ने तेना नाम ना पहला अक्षर साथे जोड़ो हमको यहाँ पर चीतर को देख कर उसके नाम से पहले अक्षर को जोड़ना है समझ में आया बच्चो तो देखो यहाँ पर क्या है घड़ी क्या है घड़ी तो घड़ी को हम यहाँ से जोड़ेंगे यहाँ पर मैंने जोड़ा गया है देखो घड़ी उसके बाद है छगड़ा क्या है छगड़ा उसके बाद उसके बाद क्या है तराजू उसके बाद कच्छुआ और उसके बाद चर्खा समझ में आया बच्चो फिर नीचे देखो यहाँ पर जर्ना जलेबी गमला और ये क्या है बच्चो खटिया और ये टांगा समझ में आया सबको उसके बाद देखो चित्र देखो उसके नीचे लिखे हुए शब्द पढ़ो और उनमें छुटे हुए अक्षर लिखो यहाँ पर हमको देखना है चित्र को देखना है और उसके शब्द छुटे हुए है अखेला शब्द वाँचो अनेते माँ बाकी रहेला अक्षर लखो देखो यहाँ पर क्या है घोड़ा यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है घोड़ा उसके बाद घर उसके बाद थर्मस और उसके बाद ठटेरा फिर उसके बाद धनिया समझ में आया बच्चो यहाँ पर आप लोगों को भी लिखना है फिर देखो छत्री छत्री के बाद यहाँ मैंने लिखा है नीचे छत्री कबूतर जग चपरासी बटन समझ में आया बच्चो उसके बाद देखो कलश गणपती जरोखा खरल कलश गणपती जरोखा खरल खाली जगह में उचित वल्ण लिखकर सार्थक शब्द बनाओ खाली जग्या में योगी अक्षर लखीने सार्थक शब्द बनाओ यहाँ पर हमको क्या करना है खाली जगह में वल्ण को लिखना है देखो यहाँ पर क्या आएगा बकरी खाली जगह में को आएगा बकरी उसके बाद बत ख बतक क्या आएगा बचो बतक उसके बाद भगत बगत क्या आएगा बगत उसके बाद भजन फिर उसके बाद पगडी यहाँ पर गाएगा पगडी गर्दन रहाएगा गर्दन उसके बाद कलश क्या आएगा बच्चो कलश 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 उसके बाद बटन क्या आएगा बटन समझ में आया बच्चो उसके बाद देखो चितर देखो और उसका पहला अक्षर लिखो चित्र जोओ अने तेनों पहलो अक्षर लखो देखो हमको चित्र को देखकर उसका पहला अक्षर लिखना है घर, कमल, धनुष, जहाज, थन, दरजी घर, कमल, धनुष, धनुष, जहाज, थन, दरजी उसके बाद देखो टमाटर, खरगोश, तबले, जंडा, गधा, चमची समझ में आया बच्चो सबको ठैंक यू